पूरुसों के लिए ब्यागरा से कम नहीं है कौँच का बीज रुजाना सेवन से मिलेगी तंद्रुस्ती कौँच के बीज में मौझूद पो सकता तो बोढ़ो को भी पिता बनाने में शक्षम कई पूरुष पिता बनने में अक्षम रहते हैं इसकी बज़त से शारीरी कमी और अन्य कारण हो सकते हैं पूरुषों के इस समस्या को दूर करने और अन्य बिवारियों से छुटकारा दिलाने के लिए काँच के बीज बहुत ही फायदेमांद होते हैं आईवेद से इस सिलाजी से भी ताकतवर बताता है काँच के बीज में प्रोलोक्टीन नामक एक हार्मोन पाया जाता है एक प्रोलोक्टीन प्रजनन नया पचय और इमरेन इवलेटरी कारियों के लिए फायदेमांद होता है ये टेस्टो टोस्टरोन का उत्पादन करता है इसे पुरुषों की शारीरिक अच्छमता दूर होती है इससे दूद के साथ लेना फायदेमांद है काँच के बीज के नियमित से थकाने हम शारीरी कमजूरी दूर होती है इससे बॉड़े तंतरूस बनती है या हर्मोन के बैलन्स को भी शंतुरीद करता है कौँच के बीच खाने से पिनियल गांथे पर शक्रिय होती है जिसमें नीद लाने वाले हार्मोन मोलाटोनिन उत्पन होते हैं इससे डोपामाइन नामक रशायन का भी स्राव होता है जिसे ब्यक्ति को गहरी नीद आती है इसे तनाव भी कम होता है इसमें डोपामाइन की बहुत अधीक मात्रा होती है यह और भी पिटी उट्री ग्रंथी को उतेजित करता है और श्वास्त हार्मोन को पूरे जीवन तक बनाये रखता है इससे बढ़ती उम्र का अशर कम हो जाता है कौँच के बीज में प्रोटीन, हिल्दी, फैड, फाइवर ततो पाये जाते हैं जो मांस्पेशियों के बिकास में मदद करते हैं इससे सरीर को एनरजी भी मिलती है कौँच के बीज संत्रिका और शंग्यानात्मक गर्दी भीदियों को नियंत्रित करमस्तिस को श्वास्त बनाता है इससे अनिद्रायम तनाव कम होता है चोकि कौँच का बीज खाने से माइड में खुशी देने वाला रशायन रिलीज होता है इसलिए यह मूट को बहतर बनाने का काम करता है इसके सेवन आलस से छुटकारा मिलता है यह सरीर को एनरजी देता है और शारीर श्वास्तरादा है कौँच के बीज में मौझूद पोशकता है तो इम्मिनिटी को बढ़ाने में मौझूद बढ़ाने में भी मदद करते हैं इससे संकरमण नहीं होता है तो यह कौँच के बीज खाने से जो यह फायदे हैं वह मैं आपको गिनाया अगर यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाई कमेंट शेर करें चैनल पसंद करते हैं तो सब्सक्राइब करकर बेल आइकन का बटन दबाकर जरूर जूए धन्यवाद